हलो वेलकम टू इंपोर्ट एक्सपोर्ड आज बात करेंगे प्रोफार्मा इनवाइस और कॉमर्शल इनवाइस में क्या डिफरेंस है प्रोफार्मा इनवाइस कहां पर यूज होती है कभी-कभी इन में कन्फूजन होता है मैं इस वीडियो में भी एक एक एक्जाम्पिल के हैप से आपको समझाओंगा जिससे आपको पूरा टम्स क्रिश्टल किलियर हो जाएगा जब भी आप कहीं पर प्रोफार्मा इनवाइस देखोगे आपको समझ में आ जाएगा कि यह कहां यूज हो रहा इसका क्या वर्क है यह किस तरीके से काम करता है और कॉमर्शियल इनवाइस पूरी वीडियो ध्यान से देखिए और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीज़े एंड नोटिफिकेशन तो पहला एक्जाम्पिल लेंगे कॉमर्शियल इनवा में धोट हो गयां यह तो आपको clear होगा उसके बाद दिङये जब packages कैसे होता है यह पटे में टो पर्टे में होता है तो यह कैसे काम करता है झब अप अपनी और मिचेशन हो और है यह फटन खरीदना है तो वो क्या करेंगी उनको पताएगी बनाते ने तो उसको अपनी पाओगे, सारी detail के साथ हमें दीजिए, क्या आपकी terms and condition है, क्या warranty है, उसके according आप हमें quotation बना के दीजिए, अब ये क्या करेगा, उसी के according, ये क्यों manufacturer है, हो सकता है, ये आगे से भी खरीद के दे रहा हूँ, वो अलग टोपी है, बट अभी ये part इसके प्रास है, वो क्या वो quotation वापस एक बना के उसी part का इस mahm को दे देगा, mahm ये price है, ये lead time है, इतने दिन में ये ready होगा, इतने दिन में हम यहाँ से dispatch कर सकते हैं, ये हमारी terms है, ये delivery terms है, ये payment terms है, delivery terms है, ये payment terms है, delivery terms है, मैंने वीडियो बना चुका हूँ, अगर आपको confusion हो, उस पर आप video देख सकते हूँ, मैं link में दे दूँगा, अब इससे quotation मिले, अब quotation मिलने के बाद क्या करेगी, ये quotation लेके अपने जो इनका account details है, वहाँ पर जाएगी, अब वहाँ पर purchase department है, उसने का हाँ price बगएर, ओकर negotiation करना हो कर देंगी, उसके बाद ये जो quotation है, ये suppose करिए, इनका जो account team है, वहाँ पर चलीगे, account team ने का ठीक है, ओके है, सब कुछ है, तो अब ये, जो purchase वाले, ये एक purchase order release करेंगे, क्या release करेंगे, purchase order देंगे, किसको exporter को, यानि कि Germany वाले जो exporter है, अब वो purchase order में पूरी terms and condition, पूरा सब कुछ detail वगएरा लिखी होगी, उसके according क्या करेगा, जो ये exporter है, वो क्या करेगा, एक उसका order acknowledgement देगा, या order confirmation देगा, यानि कि हाँ, हम confirm करते हैं, कि ये order हम आपका accept करते हैं, ये आपकी जो terms and condition आपके purchase order में है, वो हमें acceptable है, वो stamp वगएरा करके देदेगा, और हम फला-फला तारी को आपका shipment dispatch करेंगे, उसमें late time वगएर भी होती है delivery terms भी होगा, किस तरह से वो जाएगा shipment, तो अभी क्या है, अब suppose कि ये payment term, payment terms क्या है, वो 30 days है, ये मतलब 60 days है, मतलब आप जब shipment move करोगे, shipment move करने से पहले, हमें एक invoice दोगे, जिस पे हम payment करेंगे, क्योंकि ये shipment बेच रहा, इसको payment चाहिए, अब क्या करेगा, shipment ready हो गया, अ होता है, यानि कि मतलब 30 दिन के बाद payment देना होता, तो भी ये commercial invoice पर जन्रेट करता है, प्रोफर्म इंवाइस तो बीच में आता ही नहीं, अब ये commercial invoice इसको दे दिया, और ये shipment, ये क्या करेगा, अगर उसके before shipment है, तो ये इसको pay कर देगा, और ये shipment यहां से move होते हुए, इ जो final invoice होनी है, जो payment वगारा होनी है, वो इसके through होगी, लेकिन अगर 30 days credit है, उसके बाद भी payment है, तब भी commercial invoice जन्रेट होगी, ठीक है, तो प्रोफर्मा इंवाइस कहां जन्रेट होती है, next slide पर देखते हैं, देखी, प्रोफर्मा इंवाइस, जिसे PI भी कहते हैं, same example लिया है तो quotation जैसे ही यह receive किया, इसको price बगरा okay हुआ, इसने जब purchase order दिया, अब order acknowledgement या order confirmation नहीं देगा, यह इसको देगा, प्रोफर्मा इंवाइस, प्रोफर्मा इंवाइस क्यों देगा, देखी, यहाँ पर क्या है, payment term माल लीजे advance है, मतलब आप पैसा दोगे, तब आपका जो श प्रोफर्मा इंवाइस में देते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर advance की बात आए, advance में प्रोफर्मा इंवाइस लगता है, क्योंकि उसे bank details चाहिए, तो यह formal letter होता है, वह अपना letter rate होता है, या उस पर बनाते है, या कोई तरीके format होता है, या tally से भी बनता है, वह उस तरीका हो इसके बाद यह क्या करेगा, अपने account team के help से क्या करेगा, इसे pay कर देगा, pay करने के बाद, एक दो दिन के बाद जब इसको payment इसके account में receive होगी, क्योंकि यह detail इसको बेज देगा, कि वह हमने payment कर दे, तब जाके यह इसको acknowledgement करेगा, ठीक है, हम order accept करते हैं, फला फला तारीक आपका shipment ready हो जाएगा, अब shipment ready हो गया, shipment ready होने के बाद, अब shipment निकलना है, तो shipment किस पे निकलेगा? Commercial invoice पे निकलेगा, यानि कि final invoice पे निकलेगा, अब यह एक्सपोर्टा जो है वो final invoice यानि commercial invoice generate करके इस shipment को यहां से dispatch करेगा और shipment जो है यहां तक पहुच जाएगा बिल्कुल किलिए रहे हैं कि पिछले example में commercial invoice release हुआ था यहां पर pro forma invoice भी generate हुआ और commercial invoice generate हुआ इसके लब और क्या-क्या प्रोफार्म invoice भी कहते हैं या advance invoice भी कहते हैं इसे तो tax invoice में मतलब credit में भी चलता है और P.I. का मतलब इसे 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 इडवांस में चलता है payment tax invoice पे हो सकता है नहीं टैक्स invoice पे payment हो सकता है लेकिन यह generate होती है final जब shipment payment निकलना होता है P.I. में payment हो सकता है अफकॉस यह तो advance payment के लिए ही है और आपको एक्जाम के समझ में यह आगया होगा आपको रिवीजा नो रहा होगा अब यह क्या है यह final invoice है और इसे हम temporary invoice भी कह सकते है custom clearance किस पे होगा final invoice पे होगा या P.I. पे होगा custom clearance हमेशा tax invoice जो final invoice जिससे shipment move हो रहा है जो shipment के साथ है उसी के साथ होता custom clearance में pro farma invoice का कोई भी रोल नहीं है यह सिर्फ रोल है advance payment और account department अपने reference के लिए रखता है tax invoice पे tax लगता है बिल्कुल tax लगता है pro farma invoice कोई tax नहीं लगा कोई GST नहीं लगेगा क्योंकि यह तो सिर्फ एड्वांस करने लिए ना कि उसके payment मिल कि आप अपने country में क्या देजा exporter वो उसकी हड़ेगा हम यहां पर importer की बात कर रहे तो importer के case में कोई tax नहीं लगेगा tax invoice के उपर क्या insurance हो सकता है बिल्कुल हो सकता है tax invoice जब shipment के साथ move हो रही तो insurance तो हो नहीं होना है और यह जो shipment के साथ move नहीं हो रही है तो इसका मतलब इसमें insurable नहीं है दूसरा क्या tax invoice केंसल के रिवाइश हो सकती है बिल्कुल हो सकती यह सबकुछ हो सकता है पेमेंट नहीं हो रहेता सबकुछ नहीं हो सकता है लेकिन टेक्स अगर shipment हो गया shipment वहां से निकल गया तो यह payment हो जाती है तो उस condition में वह cancel और revise नहीं हो सकती है क्योंकि shipment तो निकल गया ना और PI के case में क्या shipment तो नहीं निकला है खाली generate हुआ है तो इस condition में बिल्कुल cancel हो जाती है और जारा तो cancel हो जाती है payment नहीं आया तब भी समझ लो आपको cancel हो गया अब time time पर revise भी हो सकती है tax invoice पर shipment move हो सकता है जैसे मैंने पहले बता है shipment move हो सकता है और PI पर shipment नहीं move हो सकता है HS code tax invoice में mandatory है बिल्कुल invoice में mandatory अगर import हो रहा है तो HSN code लगेगा ही लगेगा वह अलक्टॉपिक है और PI में optional है लेकिन accounts team अगर payment कर रही है importer की तो उसे चाहिए होता है वो इससे लेकर दे देता है पर एक तरीके से optional है mention होना चलूरी नहीं है hope आपको पूरी वीडियो समझ में आई होगी please like और subscribe आवा चैनल, thanks for the watching